हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मॉर्निंग में 11 बजे ये क्लास आपके डेली होती है और देख सकते हैं हाई कोर्ट की तैयारी चल रही है और आपकी यूपी जीके की भी क्लासें दी जा रही है, हिंदी की क्लासें दी जा रही हैं। करंट करंट अफेयर की जो क्लास है वो भी आपको आ, कल या परसों से आपको मिलना शुरू हो जाएगी, ठीक है ना। सभी को नमस्ते, गुड मॉर्निंग सभी को नमस्ते। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए ताकि मैथ इंग्लिश वो भी आप लोग सॉल्व करते चलिएगा, ठीक है। चलिए सभी को नमस्ते, गुड मॉर्निंग सभी को गुड मॉर्निंग। कितना कितना स्कोर जा रहा है और कौन कौन सी किताब से आप लोग तैयारी कर रहे हैं, जैसे हिंदी की तैयारी किस किताब से कर रहे हैं और जीके की तैयारी किस किताब से कर रहे हैं, ये कमेंट जरूर करिएगा ताकि हम देखें तो आप लोग कितनी तैयारी किस बुक से आप कर ले रहे हैं, ठीक है ना। चलिए सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को नमस्ते। हमने देखो बताया है कि अगर आपके पास कोई बुक नहीं है हिंदी की तो यूनिवर्सल बुक प्रकाशन राजपाल सिंह की जो आपकी हिंदी है उससे पढ़ सकते हैं, है ना, जो कि आपकी हिंदी है। और एक क्राउन पब्लिकेशन आती है, है ना, जिसमें थ्योरी भी आपकी उसमें होती है, तो आप क्राउन पब्लिकेशन से सामान्य ज्ञान की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। जितनी ज्यादा बार पढ़ लेंगे बस उससे आपको ज्यादा बाहर इधर उधर नहीं मिलेगा। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है और आपसे कह रहा है कि आरोही का विलोम क्या होता है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, आरोही का विलोम शब्द इनमें से क्या होता है। तो आरोही अवरोही ये आपने हमेशा पढ़ा है, तो ऑप्शन नंबर क्या बनेगा, ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आसक्त किसका विलोम शब्द है। बताना है जो आसक्त है वो किसका विलोम शब्द है। तो आपने पढ़ा है आसक्त अनासक्त, है ना, आसक्त अनासक्त, तो इसके हिसाब से जो आपका होना चाहिए अनासक्त होना चाहिए, लेकिन ऑप्शन में तो आपका है नहीं है। फिर क्या करेंगे, देखो आसक्त का आसक्त का मतलब होता है अनुराग युक्त या अनुरक्त या प्रसन्न। तो जब अनुरक्त भी इसका मतलब है, इसका मतलब ये हो गया आपका, इसका आंसर डी हो जाएगा, विरक्त हो जाएगा, है ना। हमने कहा कि मतलब भी कुछ जानना है, जरूर नहीं रट्टा मार लिया है। आसक्त का अनासक्त होता है आपने पढ़ लिया, लेकिन आसक्त जो आपका दिया गया है, आसक्त इसका अर्थ होता है अनुराग युक्त या अनुरक्त या प्रसन्न कह सकते हैं। तो देखो एक शब्द भी ना अनुरक्त, तो अनुरक्त क्या हो गया, विरक्त हो गया, तो उसके अर्थ के हिसाब से निकाल दिया, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर आपका थ्री है और आपसे कह रहा है कि अंधकार का विलोम शब्द कौन सा है। यहाँ पर देख सकते हैं अंधकार का विलोम है और थ्री की अगर हम बात कर लेते हैं तो आपका जो आंसर बनेगा वो आपका सी हो जाएगा, अंधकार का प्रकाश, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। प्रकाश है, उजाला है, ज्ञान है, प्रबुद्ध है, प्रमोद है, ये सब आपके होते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आपसे कह रहा है क्वेश्चन नंबर आपके फोर में कि जो कहा गया है वाक्यांश के लिए एक शब्द बताना है, जो कहा गया है। तो भाई जो कहा गया हो या कहा गया है इसका मतलब होता है कथित, है ना, ऑप्शन बी हो जाएगा कथित। क्वेश्चन नंबर आपका फाइव है, घृणा किए जाने योग्य, और जो घृणा किए जाने योग्य होता है उसे क्या बोलते हैं, घृणास्पद बोलते हैं, घृणास्पद, ऑप्शन नंबर आपका सी राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा सिक्स नंबर में। आपसे कह रहा है कि कल का अनेकार्थक शब्द नहीं है। तो हमने कहा सर कल का अनेकार्थक होता है, बीता दिन जैसे होता है, कल मतलब मशीनें होती हैं और चैन भी होता है। लेकिन ये जो आपका दिया गया है शोर, ये शोर नहीं होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, बी नंबर है राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका सेवन है और आपसे कह रहा है यथार्थ में संधि कौन सी है। भाई सेवन दिया है और यथार्थ में दिया है तो देखो बड़ा की मात्रा है और बड़ा की मात्रा इसका मतलब है कि दीर्घ संधि आप लोग तुरंत पहचान कर लेंगे। यथाधन अर्थ तोड़ेंगे तो बनेगा यथाधन अर्थ, अर्थात बड़ा की मात्रा आएगी दीर्घ स्वर संधि में। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है और आपसे यहाँ पर दिया गया है, कह रहा है कि प्रत्युपकार में जो उपसर्ग है वो आपका कौन सा है। प्रत्युपकार में उपसर्ग जो आपका है आठ नंबर में वो आपका है प्रतिधन उपसर्ग, ऑप्शन बी हो जाएगा प्रतिधन उपसर्ग हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका नाइन है और आपसे कह रहा है कि एक पर ही श्रद्धा आस्था रखने वाला, याद रखिए जो एक पर ही श्रद्धा रखता है, एक पर ही आस्था रखता है, उसे बोलते हैं एकनिष्ठ। क्या बोलते हैं? एकनिष्ठ, जिसका ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल सही हो जाएगा, एकनिष्ठ कहेंगे। क्वेश्चन नंबर आपका दस दिया गया और आपसे कह रहा है कि तृष्णा में कौन सी संधि है। तृष्णा में जो संधि है वो आपकी कौन सी है? तो दोस्तों याद रखिए व्यंजन संधि है, ऑप्शन सी व्यंजन संधि हो जाएगा तृष्णा में। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, त्रिफला में समास क्या है? तो तीन फलों का समाहार अर्थात संख्यावाची, अर्थात ऑप्शन बी हो जाएगा द्विगु समास। क्वेश्चन नंबर आपका बारह दीजिएगा जवाब कि भूखा प्यासा में समास क्या है। भूखा प्यासा में समास क्या है? तो आप कहेंगे भूखा प्यासा, अर्थात यहाँ पर भूखा और प्यासा, देखो योजक चिन्ह भी लगा है, जिसमें योजक चिन्ह होता है आपका द्वंद्व समास होता है, ऑप्शन नंबर आपका ए राइट हो जाएगा। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है और आपसे कह रहा है निर्झर कामा सोता कामा झर ये किसके पर्यायवाची है। देखिए यहाँ पर निर्झर है और कई बार बताया गया है क्वेश्चन को, निर्झर मतलब यहाँ पर झर भी दिया है तो ये हो जाएगा कौन, ऑप्शन नंबर आपका सी झरना हो जाएगा, झरना। आइएगा क्वेश्चन नंबर आपका चौदह है और आपसे कह रहा है वितथ्य कामा अतथ्य कामा मिथ्या किसके पर्यायवाची है। मिथ्या मतलब होता है क्या, झूठ होता है, मिथ्या मतलब होता है झूठ, इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा, असत्य, झूठ, बेकार, व्यर्थ, है ना। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है आपसे पंद्रह नंबर में और आपसे कह रहा है कि शुद्ध शब्द आपका कौन सा है। यहाँ पर देखो सच्चिदानंद है और सच्चिदानंद जो लिखा जाता है वो किस प्रकार से लिखते हैं, तो दोस्तों याद रखिए ऑप्शन नंबर आपका बी सच्चिदानंद, ये ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन नंबर आपका दिया गया है यहाँ पर आपको कौन सा सोलह नंबर बहुत आईएमपी क्वेश्चन है, झंझावत किसका पर्यायवाची है। झंझावत है ना, जब कहते हैं ना आंधी तूफान आता है तो झंझोर देता है, अर्थात ये है आपका तूफान का। तो झंझावत किसका पर्यायवाची है आपकी तूफान, ऑप्शन नंबर अगर बी आ रहा है तो आपका जवाब बिल्कुल सही हो जाएगा। भाई लाइक भी कर दीजिएगा जितने साथी यहाँ पर जुड़ गए हैं, है ना, कमेंट छोड़ करके।
कुछ सेकंड के लिए आप लोग सेशन को लाइक भी कर दीजिएगा, पूरा सपोर्ट भी करिएगा, है ना। ऑफलाइन देख रहे हैं, ऑनलाइन देख रहे हैं। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर आपका सत्रह है कि सही वर्तनी वाला शब्द आपको चुनना है। यहाँ पर जो सही वर्तनी है वो आपके आशीर्वाद में देखिए याद रखिएगा जो आपका र लगा होता है वा के साथ ही जाता है, जो कि ये ऑप्शन पहला ही वाला ही राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका अठारह है कि इनमें से सही वर्तनी आपको बताना है। जर्जरित होता है, है ना, और जर्जरित जो सही लिखा है, क्या ये वाला सही है जर्जरित है, ये वाला सही है? तो जर ज, इसका मतलब जा के साथ रा उड़ेगा, इसका ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, जर्जरित होता है बी नंबर। आएगा क्वेश्चन नंबर आपका उन्नीस है और देखिए उन्नीस नंबर की बात करते हैं तो दिया गया है कि गीतांजलि का संविच्छेद आपका है क्या। उन्नीस नंबर है गीतांजलि का जो संविच्छेद बनेगा इनमें से वो राइट इनमें से क्या हो जाएगा, तो गीत धन अंजलि, है ना, गीत धन अंजलि होगा। और गीत धन अंजलि कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर आपका सी यहाँ पर है, राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका दिया है बीस नंबर में ग्रह का पर्यायवाची पर्यायवाची नहीं है। देखिए ग्रह की अगर बात करते हैं तो आवास होता है, सदन होता है, है ना, निकेतन भी होता है, लेकिन प्रवास नहीं होता है, है ना, प्रवास नहीं होता है, इसलिए ऑप्शन आपका सी बनेगा। क्वेश्चन नंबर आपका इक्कीस दिया गया और आपसे कह रहा है कि चंद्र का पर्यायवाची नहीं है। देखिए चंद्र का जो पर्यायवाची होता है, है ना, वो कौन कौन होते हैं, देखिए हिमांशु होता है, सुधांशु होता है, सारंग होता है, लेकिन ज्योत्सना नहीं होता है, ज्योत्सना नहीं होता है, ये आपकी बिजली में आएगा, इसलिए ऑप्शन आपका बनेगा बी नंबर। आएगा क्वेश्चन नंबर आपके बाईस को और प्राविशेषण पूछा गया, प्राविशेषण है क्या? तो देखिए प्राविशेषण की परिभाषा ही होती है कि जो विशेषण की विशेषता बतलाते हैं उन्हें हम लोग कहते हैं प्राविशेषण। तो इसका जो ऑप्शन है कि विशेषण की विशेषता बताने वाला शब्द होता है वो आपका प्राविशेषण, ऑप्शन राइट हो जाएगा बी नंबर। क्वेश्चन नंबर आपका तेईस दिया गया और आपसे कह रहे हैं सार्वनामिक विशेषण कौन है। देखिए जब सार्वनामिक विशेषण पूछे तो आपको याद रखना है संज्ञा से पहले आने वाला जो विशेषण होता है ना, संज्ञा के पहले अगर आता है, है ना, जिसे बोलते हैं ना मोटा आदमी, मोटा आदमी, तो आदमी क्या हो गया यहाँ पर संज्ञा हो गई, तो उसके पहले जो विशेषण लग गया तो ये आप कहेंगे सर ये मोटा सा होगा, सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा। बाकी वह है ना, जैसे वह आदमी मोटा है तो यहाँ पर वह जो आएगा वो भी क्या होगा, सार्वनामिक विशेषण कहलाएगा, है ना। तो ऐसे भी कह सकते हैं, किसी प्रकार से आप लगा सकते हैं, यहाँ पर आंसर आपका बनेगा ए नंबर हो जाएगा। आगे बढ़िएगा कि कोई काम ना करके श्रीमती संध्या दिन भर मक्खी मारा करती हैं। इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा, मक्खी मारना। तो मक्खी मारना मतलब क्या होता है दोस्तों, याद रखिएगा खाली बैठना, ऑप्शन डी खाली बैठना। क्वेश्चन नंबर आपका पच्चीस है, पृथ्वीराज की आंखें शीर्षक नाटक के रचयिता आपकी कौन है? चलिए बताना है क्वेश्चन पच्चीस में कि पृथ्वीराज की आंखें शीर्षक नाटक के रचयिता आपके कौन है।
पच्चीस की बात करते हैं तो दोस्तों ये है आपके कौन? राम कुमार वर्मा है। कौन है? यहाँ पर जो आपका रचनाकार है वो राम कुमार वर्मा बनेगा। ऑप्शन नंबर आपका सी राइट हो जाएगा। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन आपका देखो यहाँ पर दिए गए हैं इंग्लिश के, हमने कहा है पीडीएफ टेलीग्राम से आप प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम है Dev gk tricks. बाकी आपको हमारे चैनल पर जीके और हिंदी में किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी, करंट अफेयर भी आपको है, यूपी जीके भी आपकी है, ठीक है ना। चलिए भाग थर्ड में आते हैं जो कि आपका सामान्य ज्ञान है। यहाँ पर देखो दिया गया है कि लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र जो संबोधित करता है वो किसको करता है। चलिए जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है वो अपना त्यागपत्र जो देता है वो किसको देता है? तो दोस्तों याद रखिएगा ये देता है लोकसभा के उपाध्यक्ष को। ऑप्शन नंबर आपका सी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका बावन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक नीति निर्देशक तत्व है। देखिए नीति निर्देशक तत्व दिया गया है, इसका मतलब यहाँ पर दिया है प्रेस की स्वतंत्रता। देखो ये आपकी किसमें है, आपके मूल मौलिक अधिकार में है। धर्म की स्वतंत्रता है, विधि के समक्ष दिया है, तो इसका मतलब जो समान आचार संहिता है ये जो आपका आता है वो नीति निर्देशक में आएगा। ऑप्शन नंबर आपका ए राइट हो जाएगा। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित अधिनियमों में से किस अधिनियम के फलस्वरूप जो वर्मा है भारत से अलग हुआ था। याद रखिए भारत में जैसे आपका अफगानिस्तान है ये भी भारत का ही हिस्सा था, पाकिस्तान भी हिस्सा था, आपका म्यांमार भी हिस्सा था, लेकिन ये समय के साथ साथ क्या हो गए, बट गए, ठीक है ना। तो ये जो वर्मा है वो भारत से अलग कब हुआ था, जो म्यांमार है ये भारत से कब अलग हुआ था? तो याद रखिए तिरपन का जो ऑप्शन है वो आपका सी हो जाएगा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत वर्मा जो था अर्थात म्यांमार था ये भारत से अलग हुआ था, तो ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका चौवन है, आपसे कह रहा है नवदा टोली किस राज्य में अवस्थित है? बताइएगा नवदा टोली किस राज्य में अवस्थित है? यहाँ पर बताना है आपका जो आंसर बनेगा वो राइट इनमें से क्या हो सकता है। नवदा टोली जो आपका है वो किस राज्य में अवस्थित है? सभी लोग बताएंगे, जितने लोग जुड़े हैं सभी लोग इस क्वेश्चन का जवाब यहाँ पर देने वाले हैं। चलिए भाई <clears throat> हाँ, तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए नौदा टोली में से काफी ऑप्शन आ चुके हैं और यहाँ पर जो जवाब है चौवन नंबर में वो ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। दोस्तों ये है आपके मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर है? तो याद रखिए मध्य प्रदेश का महेश्वर तहसील के पास स्थित है, नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ एक आधुनिक गांव है जो कि ताम्र पाषाण युग की बस्ती है ना, दोनों को कहते हैं। तो इसलिए जो ऑप्शन है वो आपका बनेगा कौन सा, यहाँ पर डी नंबर ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि उस जनजाति का नाम बताइएगा जो ऋग्वैदिक आर्यों के पंचजन्य से संबंधित नहीं है। चलिए बताना है क्वेश्चन कि उस जनजाति का नाम बताइएगा जो ऋग्वैदिक आर्यों के पंचजन्य से संबंधित नहीं है।
पचपन की बात करते हैं तो दोस्तों याद रखिए पंचजन में आपका यदु है, पुरु है, आपका तुर्वस भी आपका है, है ना। यहाँ पर दोस्तों जो आपका दिया गया है कौन, आपका किकट, ये आपका इसमें से आपका शामिल नहीं है। तो पचपन का जो ऑप्शन दिया गया है वो ऑप्शन क्या बनेगा, यहाँ पर डी नंबर ए राइट हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा। गाय बैल, गाय बैल, भेड़ बकरी आदि ये सब पालन आपकी होती थी, इसमें जो आपका किट है ये इसमें से आपका नहीं आता है, याद रखिएगा, ठीक है ना। हम लोग ये भी कह सकते हैं कि ऋग्वैदिक में जो वर्णित पांच प्रमुख जनजातियों को पंचजन कहते थे, पंचक्रष्ट कहा जाता था, इन्हें पांच लोग भी कहा जाता था, है ना, ये भी हम लोग कह सकते हैं। जैसे कि आपके यदु के साथ तुर्वस, है ना, अनु के साथ रुद्र होते थे, ये आपके और डीपली आप आगे बढ़ेंगे तो मिलेगा। आइएगा क्वेश्चन नंबर आपका छप्पन है और आपसे कह रहा है कि भारत में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था। भारत में जो सांकेतिक मुद्रा है ना, याद रखिएगा, ये जो मोहम्मद बिन तुगलक है, मोहम्मद बिन तुगलक ने चलाया था। और याद होगा कि आपकी तेरह सौ तीस ईस्वी में सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन और इस मुद्रा को टंका के नाम से जाना जाता था। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर आपका दिया गया है सत्तावन नंबर और आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने, निम्नलिखित में से किसने अपने बादशाह पति के लिए मकबरे का निर्माण करवाया था। तो दोस्तों सत्तावन की बात करते हैं तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, पहले के जमाने में उनकी पत्नियां पहले से ही कब्र बनवा देती थी। याद रखिएगा मकबरे का निर्माण जो आपका है वो आपके हाजी बेगम, है ना, हाजी बेगम कौन थी, तो ये बादशाह हुमायूं की पत्नी थी दोस्तों, याद रखिएगा। इन्होंने अपने पति के लिए मकबरा बनवाया था दोस्तों, याद रखिएगा। यहाँ पर आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है और आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन है जो मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासिका थी। चलिए, निम्नलिखित में से कौन है जो मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासिका थी। अट्ठावन की बात करते हैं तो ये है आपकी रजिया सुल्तान, है ना, रजिया सुल्तान जिसका ऑप्शन है बिल्कुल राइट हो जाएगा। तेरह सौ छत्तीस से आपके बारह सौ, बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस तक दिल्ली पर शासन किया था, है ना। और देखा जाए तो दिल्ली सल्तनत की पहली और आखिरी महिला भी आपकी रही थी। आइएगा क्वेश्चन नंबर आपका उनसठ नंबर है और आपसे कह रहा है कुछ किताबें हैं और उनकी रचनाएं पूछी गई हैं, है ना, मतलब उनके लेखक पूछा गया है। उनसठ नंबर में पहला ऑप्शन है, आपसे कह रहा है अनहैप्पी इंडिया किसकी आपकी बुक है, बताइएगा। अनहैप्पी इंडिया जो आपकी है वो लाला लाजपत राय की होगी, ना कि बाल गंगाधर तिलक की होगी। दुर्गेश नंदिनी ये बंकिम चंद्र चटर्जी की है। India wins freedom Abul Kalam Azad की है। Poverty and un-British rule India Dadabhai Naoroji की है। मतलब पहला ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ आते हैं। क्वेश्चन और आपका साठ दिया गया है कि निम्नलिखित राज्यों में से किसकी सीमा है जो बांग्लादेश से नहीं मिलती है। देखिए बांग्लादेश की अगर हम बात करते हैं, है ना, तो आपको पूरी तरीके से पता होना चाहिए निम्नलिखित में से किसकी सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती।
चलिए साठ नंबर में देखिए आपका यहाँ पर जो है मेघालय से मिलती है, त्रिपुरा से मिलती है, है ना, मिजोरम से भी मिलती है। तो इसका मतलब है मणिपुर से तो आपको नहीं मिलेगा, है ना। यहाँ पर जो आपका है कौन, आ, कह सकते हैं नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, हम्म, बांग्लादेश से कौन कौन लगते हैं, त्रिपुरा, है ना, त्रिपुरा हो गया, एक ये हो गया त्रिपुरा, फिर इसके बाद मेघालय, है ना, फिर असम भी आपका आएगा, त्रिपुरा, मेघालय, और इसके बाद जो आपका असम है ये भी आपका आएगा, और एक पश्चिम बंगाल भी आएगा ना, पश्चिम बंगाल, पाँच हो गए, असम, पश्चिम बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। मणिपुर जो आपका है याद रखिएगा वो बांग्लादेश के साथ सीमा साझा नहीं करता है। और याद रखिए भारत की और बांग्लादेश की जो सीमा है वो सबसे लंबी सीमा है, याद रखिएगा, और दुनिया की पांचवी सबसे लंबी सीमा है। भारत की तो आपकी है ही है बांग्लादेश के साथ, लेकिन दुनिया में अगर देखा जाए कोई भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा में ये पांचवा नंबर आपका आता है दोस्तों, याद रखिएगा, है ना। और भारत की जो सीमा है वो सात देशों से मिलती है, बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान और अफगानिस्तान। लेकिन अगर हम दुनिया की बात कर ले, जिस प्रकार से भारत की और बांग्लादेश की सीमा सबसे लंबी है अपने भारत वाले राज्यों में से, है ना, पड़ोसी राज्यों में, वैसे विश्व में पूछे कि इसकी इतनी लंबी सीमा विश्व में सातवें नंबर आती है, आ, दुनिया की पांचवी सबसे लंबी सीमा है। आइए क्वेश्चन नंबर आपका इकसठ दिया गया है और आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से किस राज्य में तांबा का सबसे अधिक भंडार है? तो जो तांबा है ना, तांबा दोस्तों याद रखिए आपके राजस्थान में मिलता है, राजस्थान, है ना, खिचड़ी आपने नाम सुना भी होगा, ऑप्शन नंबर आपका डी बनेगा। क्वेश्चन नंबर आपका बासठ है और आपसे कह रहा है जंगल महल कहलाने वाला क्षेत्र कहाँ अवस्थित है? जंगल महल कहलाने वाला जो क्षेत्र वो आपके पश्चिम बंगाल में मिलेगा। कहाँ मिलेगा? पश्चिम बंगाल में स्थित है, है ना। आपका जो आंसर बनेगा वो आपका ए नंबर है, राइट हो जाएगा। और यहाँ पर जो नक्सली गतिविधियों की वजह से ये क्षेत्र काफी चर्चा में रहता है, नक्सलवादी जिसे बोलते हैं ना, एक तो आतंकवादी होते हैं जो दूसरे देशों से आते हैं, नक्सलवादी यहीं पनपते हैं, है ना, यहाँ पर अपना अलग से एक ठिकाना बना लेते हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर अवस्थित है। बताना है कि भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर अवस्थित है। अब देखिए सुनामी जो आपका वार्निंग सेंटर है, चेतावनी आपके हैदराबाद में है, हैदराबाद में है। नाम क्या है? तो भारतीय, भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना विज्ञान केंद्र इसका नाम है, है ना। इसका नाम जो है वो भारतीय सुनामी प्रारंभिक चेतावनी केंद्र यहाँ पर याद रखिएगा। ये विज्ञान मंत्रालय के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन आपका चौसठ है और आपसे कह रहा है सर यहाँ पर बताइएगा कि डोवर जल संधि जोड़ती है, डोवर जो जल संधि है और ये जोड़ती है किसे? चौसठ नंबर की अगर हम बात कर लेते हैं तो ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर को। याद रखिएगा इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर, ऑप्शन नंबर आपका सी यहाँ पर राइट हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा। आइएगा क्वेश्चन नंबर आपका सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से यहाँ पर सुमेलित करना है। पैंसठ नंबर आपके पास है, ऑप्शन भी आपके पास है, खनिज दिया गया है और महत्वपूर्ण केंद्र दिया गया है। कह रहा है जो आपका तांबा है, तांबा जो आपका है कटांगा में मिलेगा, यहाँ लगाते हैं। हीरा किम्बरले की खान में मिलता है, यहाँ पर थ्री हो जाएगा।
सोना मिलता है आपके कहाँ पर? तो भैया ये जो आपका है, आपका विटवाटरस्रैंड यहाँ मिलेगा और चांदी जो आपके है वो आपके बुट में मिलेगा। मतलब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो आपका कुल मिला के ऑप्शन आपको बनेगा बी नंबर हो जाएगा। ये क्या है? विश्व में पूछा है, ये जो खदाने हैं, इसलिए थोड़ा सा आपको कठिन हो गया। आएगा क्वेश्चन नंबर आपका छाछठ और आपसे कह रहा है कि पेट्रोलियम का सबसे बड़ा भंडार पाया जाता है। तो पेट्रोलियम का भंडार जो आपका सबसे ज़्यादा भंडार पूछा जाता है सऊदी अरब हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सऊदी अरब हो जाएगा। वहीं पर एक होता है कि जो दुनिया में कच्चे तेल का जो भंडार है है ना, वो आपके कहाँ पर? तो वेनेजुएला हो जाएगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है और आपसे कह रहा है सर, यहाँ पर भारत में पाए जाने वाले हॉट स्पॉट कौन से हैं? तो भारत में जो पाए जाने वाले हॉट स्पॉट हैं वो आपकी जैसे पूर्वी हिमालय श्रृंखला है और पश्चिमी घाट आपके हैं। हिमालय, पश्चिमी घाट, इंडो वर्मा जो सुंदरलैंड है, ये सब आपके आते हैं। तो यहाँ पर आंसर नंबर आपका सी बनेगा और अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। कह रहा है अड़सठ नंबर में कि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? अड़सठ की बात कर लेते हैं तो दोस्तों याद रखिएगा, देखिए मीथेन भी ग्रीन हाउस है, नाइट्रस ऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन तो वही है, लेकिन हाइड्रोजन तो आपकी नहीं है ना, ठीक है ना, हाइड्रोजन नहीं है। देखो यहाँ पर देखा जाए जैसे nitrogen, carbon dioxide, carbon monoxide, ये सब चीजें होते हैं। यहाँ पर आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन नंबर आपका दिया गया है उनहत्तर नंबर और आपसे कह रहा है रेड डाटा बुक का संबंध किससे है? रेड डाटा बुक का जो संबंध है वो आपकी किससे है? तो जो विलुप्त संकट से ग्रस्त जीव जंतु हैं, यानी कि जो विलुप्त हो रही हैं आपकी जीव जंतु, है ना, खतरे में फंसी हुई प्रजातियाँ हैं, उनकी जो जानकारी रखी जाती है वो उसका दस्तावेज कहलाता है रेड डाटा बुक, ठीक है ना। तो इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन आपसे दिया गया है सत्तर नंबर में और कह रहा है कि लोहे की सुई पानी की सतह पर किस कारण से तैरती रहती है? आप देखते होंगे कि लोहे की सुई अगर आप धीरे से डाल देंगे, है ना, क्षैतिज अवस्था में तो सुई पानी में तैरती रहेगी, लेकिन वहीं पर अगर कोई आप भारी वस्तु डाल देंगे वो तुरंत डूब जाती है। यानी उसका जो पृष्ठ तनाव होता है, पृष्ठीय तनाव के कारण वो क्या होती है, पानी में तैरती रहती है, एक पतली झिल्ली बन जाती है जो सुई को डूबने से रोक लेती है, है ना। क्लियर है? तो आप कहेंगे सर यहाँ पर जो आंसर आपका दिया गया है सत्तर नंबर में, वो ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर है, पृष्ठ तनाव हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया इकहत्तर नंबर में और आपसे कह रहा है कि धातु जो ठंडे पानी से त्वरित क्रिया करती है, मतलब ऐसी धातु जो ठंडे पानी से तुरंत क्रिया कर ले, और ये दोस्तों आपका है सोडियम होता है, है ना, सोडियम आपका है, याद रखिएगा, तुरंत जलने लगेगा, ठीक है। जो जादू टोना वाले होते हैं ना, वही आपका है, याद रखिएगा, जैसे ही ऑक्सीजन से क्रिया करती है वो तुरंत आपका हो जाएगा। इसलिए सोडियम को पानी में नहीं रखते हैं, केरोसिन में रखा जाता है। आइएगा क्वेश्चन नंबर आपका बहत्तर की ओर चलते हैं। बहत्तर नंबर आपसे कह रहा है कि अंगूर में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला जो ऑर्गेनिक अम्ल है वो आपका कौन है? देखिए अंगूर जो में आपका होता है ना, जो अंगूर में होता है वही इमली में होता है, है ना, और वही पानी वाले बतासा में भी होता है है ना? तो याद रखिएगा, ये जो आपके होते हैं टार्टेरिक अम्ल होता है। टार्टरिक अम्ल होते हैं टार्टरी। जो टार्टरिक अम्ल होता है ये नेचुरली होता है, जो अंगूर मिलता है, इमली मिलता है, जिसको खाने से स्वास्थ्य सही होगा, हाजमा भी सही होगा। लेकिन जो आप सोचो कि नहीं बतासा खा के अपना हाजा हाजमा सही कर ले तो बेकार हो जाएगा, क्योंकि वो टाटरी है लेकिन वो केमिकली तरीके की है जो डायरेक्ट अटैक करती है, ठीक है ना। यहाँ पर क्वेश्चन आपका तिहत्तर और आपसे कह रहा है कि इटाई इटाई रोग किसके दीर्घकालीन विषाक्तन से होता है? तो याद रखिए इटाई इटाई जो आपका रोग होता है, अगर पानी में जैसे कैडमियम आपका घुला हुआ है, है ना, तो कैडमियम की वजह से क्या होता है, लंबे समय तक जहरीले प्रभाव से होता है। तो यहाँ पर आपका जो इटाई रोग है वो कैडमियम की वजह से, कैडमियम की वजह से आपका फैलता है। और कैडमियम एक प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला एक जहरीला भारी धातु है। तो ऑप्शन आपका सी बनेगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है चौहत्तर नंबर में, आपसे कह रहा है कि नाबार्ड पुनर्वित्त प्रदान करता है। चलिए बताइएगा, नाबार्ड पुनर्वित्त प्रदान करता है। आप कहेंगे सर यहाँ पर देखिए जो नाबार्ड है वो क्या सेवा देता है, जो आपकी कृषि और ग्रामीण विकास के लिए ये प्रदान करता है, अर्थात ये सुविधा देता है, है ना। पांच साल से ज्यादा की अवधि के लिए दीर्घकालीन पुनर्वित्त दिया जाता है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर है वो आपका ये नंबर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका पचहत्तर है और आपसे कह रहा है कि मानवीय गरीबी सूचकांक किस वर्ष में विकसित किया गया था? मानवीय गरीबी सूचकांक किस वर्ष में विकसित किया गया था? पचहत्तर की बात करते हैं तो दोस्तों याद रखिएगा जो आपका मानव गरीबी सूचकांक है एचपीआई है, वो आपके उन्नीस सौ सत्तानवे में विकसित किया गया था। इसे संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम जो आपका यूएनडीपी है उसने मानव विकास सूचकांक अर्थात एचडीआई के पूरक तौर पर बनाया था। हालांकि 2010 में इसे बहुआयामी गरीबी सूचकांक से बदल दिया गया। तो इसलिए जो ऑप्शन है वो आपका सी नंबर है, राइट हो जाएगा। तो मजा आ गया होगा टेस्ट पेपर लगाने में। हिंदी भी आपकी बेहतरीन स्कोर जा रहा होगा, जीके में भी स्कोर जा रहा होगा और यही स्कोर आपका चलना चाहिए। हमने कहा कि 50 में से अगर आपके 40 नंबर अभी आ रहे हैं तो बहुत बढ़िया चल रहा है। बाकी ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं जाना है कि नहीं हाँ मैं 40 कर ले रहा हूँ तो कर ले रहा हूँ, क्योंकि मालूम है कि जरूरी नहीं कि किताब से जैसे हम पढ़ा रहे हैं वैसे ही क्वेश्चन आपको मिल जाए। कभी-कभी एग्जामिनर ऐसे होते हैं कि क्वेश्चन को बिल्कुल से अलग तरीके से ही रख देता है। यही क्वेश्चन होंगे लेकिन इन क्वेश्चनों में थोड़ा परिवर्तन कर देंगे। मान लो जैसे अभी बताया कि मानवीय गरीबी सूचकांक है उन्नीस सौ सत्तानवे हमने डायरेक्ट पढ़ा दिया, आपने पढ़ लिया, लेकिन हमने कहा ये किसके माध्यम से, तो अभी बताया था ना कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम जो आपका है यूएनडीपी है ना, इसने क्या किया, मानव विकास सूचकांक एचडीआई के पूरक तौर पर बनाया। तो कुछ क्वेश्चन को ऐसे घुमा देगा कि हमने जो क्वेश्चन पढ़ाया है उसी क्वेश्चन को और डीपली ले जाएगा। तो इसलिए किताब को भी पढ़ते रहिएगा, है ना। तो जब किताब पढ़ेंगे तो ये सब चीजें आप गहनता से अध्ययन करेंगे। मतलब ये जो आपकी होती है फुटकर फुटकर होता है, जो दिमाग में आपको टेप तो होता है लेकिन कुछ श्रृंखला नहीं बन पाती है। जब किताब से पढ़ेंगे तो वही चीज आपकी श्रृंखला दिमाग में बसती चली जाएगी। श्रृंखला जल्दी टूटती नहीं है, है ना। और जो एक एक वाला होता है वो टूट जाता है। सिंपल सी बात है, आपने कहानी सुना होगा कि एक पुत्र के, एक पिता के चार पुत्र थे, सबको यहाँ पर एक एक लकड़िया दिया, सबने तोड़ दिया, दो दो एक साथ दिया, तोड़ दिया, चार चार साथ में दिया, है ना, पाँच पाँच दिया तो फिर नहीं तोड़ पा रहे। तो उससे हुआ कि जब एकता हो जाती है तो टूटते नहीं। इसी प्रकार से श्रृंखला है, जब श्रृंखला बन जाती है तो जल्दी टूटती नहीं है। और एक एक क्वेश्चन आप लोग पढ़ने में आनंद ज़रूर आता है, लेकिन आपकी मेमोरी में वो कुछ ही समय के लिए बस पाता है है ना। इसलिए क्या है, श्रृंखला को तैयार करें। जब श्रृंखला तैयार हो जाएगी तो ऑटोमेटिक आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है ना। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पढ़ने से अगर आपका सिलेक्शन हो जाता तो आप लोग सोचिए कि कितने ऑब्जेक्टिव पेपर आपने लगा चुके होंगे अब तक। यही क्वेश्चन आप पेट में पढ़ेंगे, यही क्वेश्चन पुलिस में पढ़ेंगे, यही क्वेश्चन आरओ में पढ़ते हैं, सब कुछ तो पढ़ते हैं, लेकिन नहीं हो पाता है, है ना, क्योंकि श्रृंखला तैयार नहीं है। जब श्रृंखला तैयार होगी, सब सब्जेक्ट तैयार होंगे, सिलेक्शन ऑटोमेटिक आ जाएगा आपके पास, ठीक है। तो चलिए फिर आज कितना रखते हैं, कितना स्कोर गया है जरूर बताइएगा। मिलते हैं एक नए सेशन के साथ, सभी को धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।